दोस्तों, अगर आपका voter आईडी कार्ड गुम गया है, खो गया है या फट गया है तो हम हमारा voter आईडी कार्ड की डुप्लीकेट कॉपी कैसे बुला सकते हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, हमारे voter आईडी कार्ड यानी election card की डुप्लीकेट कॉपी बुलवाने के लिए सिर्फ आपके पास आपका election card नंबर होना चाहिए। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको इस सर्च बार में सर्च करना है वोटर हेल्पलाइन। जैसे ही आप वोटर हेल्प हेल्पलाइन डालते हैं दोस्तों आपके सामने ये ऐप आएगा, आपको इसे इंस्टॉल करना है। दोस्तों, इसकी लिंक मैं अपने चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप सीधे ये ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड होते ही सर आपको दोस्तों ओपन पर क्लिक करना है, इस ऐप को खोलना है। इस ऐप को खोलते ही आपके सामने कुछ इस तरह का पेज दिखाई देगा। दोस्तों, आपको यह बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको फॉर्म नाम के ऑप्शन पर जाना है। फॉर्म नाम के ऑप्शन पर जाते ही आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन दिखाई देंगे। दोस्तों, आपको issue of replacement electors photo identity card इस पर क्लिक करना है। इस पर इस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का पेज दिखेगा। आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा let start, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको पूछेगा do you already have voter I D number. आपके पास वोटर आईडी नंबर है यानी election card नंबर है तो आप यस पर क्लिक कीजिए और नीचे नेक्स्ट करें। नेक्स्ट करते ही दोस्तों आपके सामने please enter your voter I D number यानी आपका election card नंबर पूछेगा। आपको इसमें अपना election card नंबर डाल देना है। नंबर डालने के बाद दोस्तों आपको फेच डिटेल पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही कुछ आपके सामने इस तरह का मैसेज दिखाई देगा। दोस्तों, आपको इसे इग्नोर करके नीचे प्रोसीड बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने आपकी पूरी जानकारी दिखाई देंगी।
जानकारी देखने के बाद दोस्तों आपको नीचे नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करते ही दोस्तों कुछ इस तरह का पेज आपको दिखाई देगा। दोस्तों इसमें आपको अपना जो करेक्ट एड्रेस है वो डाल देना है। यहाँ पे आपको अपना हाउस नंबर डालना है। अगर आपका हाउस नंबर है तो आप डालिए, वरना इसमें डॉट दे के आप नीचे आइए। उसके बाद दोस्तों आपको स्ट्रीट एरिया लोकेलिटी पूछेगा, आप कौन से इलाके में रहते हो। तो दोस्तों आपको यहाँ पे उस इलाके की डिटेल डालनी है। डिटेल डालते ही दोस्तों नीचे आपको टाउन विलेज पूछेगा, आपको यहाँ पे अपना विलेज का नाम डाल देना है। विलेज का नाम डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे मराठी में नाम पूछेगा। दोस्तों आपको इसे सही कर लेना है। विलेज का नाम डाल डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे पुलिस स्टेशन पूछेगा, आपका पुलिस स्टेशन कहाँ है, आपको इसकी जानकारी डाल देनी है। ये डालते ही दोस्तों नीचे आपसे फिर आपके शहर का नाम मराठी में पूछेगा। दोस्तों आपको इसे सही कर लेना है। पूरी डिटेल फिल होने के बाद दोस्तों नीचे आपसे आपका पिन कोड मांगेगा, आप यहाँ पे अपना पिन कोड डाल दीजिए। पिन कोड डालने के बाद में दोस्तों पूरी जानकारी आप एक बार पूरी तरह से चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद दोस्तों आप नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये आपसे reason for replacement of voter I D, यानी आपका voter आईडी कार्ड का खोने का रीज़न पूछेगा, आपको इसमें अपना रीज़न डाल देना है कि voter आईडी कार्ड कैसे गमा।
इसमें आपको दोस्तों सेम यही रीज़न डालना है। रीज़न डालने के बाद दोस्तों ये आपसे आपका जेंडर पूछेगा, मोबाइल नंबर पूछेगा। अगर आपकी ईमेल आईडी है तो आप ईमेल आईडी डाल दीजिए। ईमेल आईडी डालने के बाद दोस्तों ये आपसे आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछेगा। आपको यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेनी है। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर ये सब जानकारी डालने के बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपसे पूछेगा आप अपना election card C S C centre से लेना चाहते हैं। दूसरा ऑप्शन है I will to receive my voter I D by post, आप पोस्ट से मंगाना चाहते हैं। I will collect voter I D from B L O, या आप अपने एरिया के बी एल ओ यानी जो हमारे एरिया का इलेक्शन डिपार्टमेंट संभालता है उससे लेना चाहते हैं। तो आप ये तीन ऑप्शन में से सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों मैं पहला ऑप्शन सिलेक्ट करूँगा और नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा। दोस्तों हमें यहाँ कुछ पैसे पे करने होते हैं ऑफलाइन के माध्यम से। दोस्तों ये पढ़ने के बाद आप नेक्स्ट करिए। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ अपना पूरा नाम डाल दीजिए, अपने प्लेस का नाम डाल दीजिए। नाम डालने के बाद दोस्तों आप डन पर क्लिक करें। डन पर डन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने इस फॉर्म में जो जो जानकारी फिल की वो सब आपके सामने यहाँ दिखाई देंगी। आप ठीक तरह से इसको चेक कर लो। चेक करने के बाद दोस्तों सबसे नीचे आपको कंफर्म का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक कर दो। क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का मैसेज आएगा, thank you, your application has been submitted successfully. आपका एप्लीकेशन अच्छी तरह से सबमिट हो गया, इस तरह आपको बोलेगा। और नीचे आपको your reference I D यानी आपकी रेफरेंस आईडी दिखाई देंगी, जिसके ज़रिए दोस्तों आप ये चेक कर सकते हैं कि आपका election card कहाँ तक पहुँचा, किस प्रोसेस में है, ये सब दोस्तों आपको दिखाई देगा। सो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए।